Good morning मेरे प्यारे बच्चों, आज हम लोग हिंदी वन में संग्या पढ़ेंगे संग्या को इंग्लिश में क्या क्याते हैं? Now तो चलिए बच्चों, आज आप लोगों को संग्या के मारे में बताती हूं बच्चों, यहाँ पे आपको एक पार्ग का चित्र दिख रहा है दिख रहा है न? तो आएए देखते हैं इस चित्र में कौन-कौन है सबसे पहले यह देखिए यह क्या है पातर सूरज माली पौधे बच्चे है न? बच्चे है न? यह देखिए तो यहाँ लिखेंगे बच्चे कुट्टा चुडिया और हमें क्या दिख रहा है? पेड गास यह देखिए फूल जूले जूला यह देखिए यह देखिए यह जाड़ियां भी है यह क्या है? जाड़ि यह देखिए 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 पौधे, हमें इतनी सारे चीज़े देखी और ये जितनी चीज़ें हमें दिखाए दे रही हैं इन सबका अपना-पना एक नाम है उस नाम से ही उनकी पहचान हो रही है और ये ही नाम जो है संग्या क्यालाते है ठीके बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं ये देखिए, ये एक कक्छा का चित्र है, यानि कि क्लास का आए, देखते हैं, इस कक्छा में क्या-क्या चीज़े हैं पहला है चार्ट, ये देखिए आपके क्लास में भी टंगी होती है ना, चार्ट बच्चे, और क्लास्रूम में बच्चे होते हैं मेज, यानि कि, मेज यानि कि, डेस्क, किताब, भुक, बस्ता, बैग, पंक्खा, स्विक्छत, ब्लैक पूर्ट, तो बच्चों, यहाँ पे भी आप देख रहे हैं, इनकी नाम से ही इनकी पहचान हो रही है, हम किताब को बैग नहीं कह सकते, बच्चे को हम सिक्छक नहीं कह सकते, सिक्छक को हम बच्चे नहीं कह सकते, ठीक है बच्चों, तो इन सब नामों से इनकी पहचान है, और ये नाम ही संग्या कहलाते हैं, आएए, आगे बढ़ते हैं ये देखिए, ये एक कमरे का चित्र है, इस कमरे में आपको आईए बताते हूं क्या-क्या है, अलमारी, दर्वाजा, घड़ी, पंक्खा, कम्प्यूटर, लड़की, फल, पलंग, खिड़की, ये रखिए, खिड़की भी है, ठीक है बच्चो, तो ये कमरे में रखिए प्रतेक वस्तु का कोई न कोई नाम है, अब उसकी नाम से ही हम उसे पहचान करते हैं, उसकी पहचान करते हैं, आई ये नाम ही संग्या क्या लाते हैं, ठीक है, चलिए, ये संग्या क्या परिभाशा आएए पढ़ते हैं किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संग्या कहते हैं या हम ये भी कह सकते हैं सरल वाक्यों में नाम वाले सभी शब्द नाम वाले सभी शब्द संग्या कहलाते हैं नाम वाले सभी शब्द संग्या कहलाते हैं ठीक है बच्चों? चलिए संग्या को हम ठीक से और समस्ते हैं ये देखिए पहले यहाँ पर दियावा है व्यक्ति फिर वस्तू प्राणी प्राणी में कौन कोन आते हैं? मनुष्य केट, पतंग, पशू, पक्छी सब आते हैं प्राणी में भाव ये हमारी भावना होती है स्थान मतलब जगर तो आईए एक-एक करके हम समस्ते हैं तो पहले व्यक्ति, वस्तू, प्राणी, भाव और अस्थान के नाम को सबसे पहले हैं व्यक्ति किन तो देखिए यहाँ पे राजू, मीरा, गीता, अशोग, राहुद, हरी ये सब क्या है? ये सब नाम है व्यक्तियों के और भी आते हैं रख्तियों के नाम में माता, पिता, दादा, दादी, बेहन, भाई ये जितने भी रिष्टदार हैं वो सब भी संग्या शब्द होते हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं वस्तू, यहाँ देखिए वस्तूओं के नाम है गेंद, फल बेटा, फल में जो भी फल होते हैं सब संग्या शब्द हैं आम, अमरूत, केला, लीची, संत्रा जितने भी दुनिया में फल हैं वो सब के अपने अपने नाम हैं और वो संग्या शब्द हैं तेक है, साइकल, बोतल, पैंसल, कागज ये सब संग्या शब्द हैं प्रानी, प्रानी में कौन-कौन आते हैं? मनुष्य, पशू, पक्छी, काई, घोड़ा बंदर, जीच, हाथी, बक्री, आदी इसमें कीट पतंग भी होते हैं, मच्छर, मखी, ये सब भी जो हैं सारे, जितने भी कीट पतंगे हैं ये कीडे हैं, कीडे, मकौडे जो भी होते हैं वो सब के सब संग्या हैं चलिए, आके बढ़ते हैं, भाव के नाम बच्छो, ये देखिए, भाव के नाम पहले पढ़ते हैं क्रोट, खुशी, प्रेहिम, इश्या, दुख, भूख, प्यास बच्छो, ये जो भाव होते हैं इनको हम न देख सकते हैं, न छू सकते हैं इसे सिर्फ महसूस कर सकते हैं अब आपकी ममी आपसे प्यार करती हैं, तो ये आप महसूस करते हैं वो आप देख नहीं सकते, और उसको छू भी नहीं सकते वो सिर्फ महसूस किया जा सकता हैं, न उसी तरीके से क्रोध हो, खुशी हो, इश्या हो, चाहे दुख हो, चाहे भूख लगी हो ये प्यास लगी हो, आपको कस के भूख जब लगती है, तो आप महसूस करते हैं, ममी को तो आप दिखा नहीं पाते हैं, कि आपको भूख लग रही है ये आप जा करके बोलते हैं ममी मुझे भूख लग रही है मतला ये आपको महसूस होता है कि आपको भूख लग रही है है न तो समझ में आ रही है बच्चो भाव किसको कहते हैं जिसे हम न देख सकते हैं न छू सकते हैं सिर्फ महसूस करते हैं इसे हम भाव कहते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं स्थान यानि के जगह दिल्ली एक जगह है मुंबाई, मद्रास, कलकत्ता, मथुरा पंजाब, तामिलनाडू, हर्याणा, अमरिचसर, केरल, उरिष्टा उसी तरह हमारा डाल्टेन गंज भी एक जगह है और आपके स्कूल भी एक जगह है, पार्क, मार्केट, ये सब भी अस्थान में आते हैं ठीक है बच्चो तेवहारों के नाम, यहाँ पे देखिए यहाँ पे तेवहारों के नाम है कुछ दिये में, होली, क्रिस्मस, इईद और भी तेवहार होते हैं हमारे हैं बहुत सारे तेवहार मनते हैं, वो जितने भी तेवहार होते हैं, वो सब संग्या शब्द है सब्ता के दिनों के नाम सब्ता के दिनों के नाम, रविवार, सुमवार यहाँ पे दो ही दिन आपको उधारन के लिए दिया गया है ऐसे सब्ताह में कितने दिन होते हैं? साथ जितने भी दिन होते हैं वो सब संग्या शब्द हैं महीनों के नाम महीने में जितने भी शब्द आते हैं यहाँ जुलाई और दिसंबर दिया है महीने के कितने नाम होते हैं? पता है आपको न? 12 महीने होते हैं एक साल में 12 महीने होते हैं तो जितने भी महीनों के नाम है जन्वरी से लेकर दिसंबर तक वो सब संगया है चलिए बच्चों यह आपने देखा कि संगया किसे कहते हैं एक बार आए फिर से दोर आते हैं वक्ति पशुपक्छी वस्तू स्थान या भाव के नाम को यह देखिए भाव के नाम को संगया कहते हैं ठीक है बच्चों तो उमीद करती हूँ कि आप लोग संगया अच्छे से समझ गया होंगे और इसे आप लोग फिर से अच्छे से पढ़ेंगे याद करेंगे और समझ कर पढ़ेंगे ठीक है बच्चों तो आज के लिए इतना ही आप अपने घर में स्वस्त रहें, सुरक्षित रहें धन्यवाद